हाय गाइस, आज की इस वीडियो में हम HP और dell के रिसेंटली लॉन्च्ड लैपटॉप्स का कंपैरिजन करेंगे, जिनके मॉडल नंबर्स हैं HP 14s-fy1003AU और dell inspiron 3525। और गाइस, इन दोनों लैपटॉप्स की प्राइस में सिर्फ 4000 रुपये तक का ही फ़र्क है और हमें इन दोनों लैपटॉप्स में काफ़ी शानदार फीचर्स और परफॉर्मेंस देखने को मिल जाती है, जिससे गाइस ये laptops Android Studio, Filmora, CorelDRAW and AutoCAD के जैसे सॉफ्टवेयर्स के लिए काफ़ी बेहतरीन डील रहेंगे। आप इस वीडियो को बिना स्किप किए एंड तक पूरा देखना, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको इन दोनों लैपटॉप्स की स्पेसिफिकेशंस एंड परफॉर्मेंस के बारे में पूरी जानकारी दूंगा, जिससे आप ये डिसाइड कर सकेंगे कि इनमें से कौन सा लैपटॉप आपके डे टू डे के टास्क के लिए वैल्यू फॉर मनी डील रहेगा। और चलिए अब इस वीडियो को शुरू करते हैं और जानते हैं इन दोनों लैपटॉप्स के बारे में। चलिए सबसे पहले बात करते हैं इन दोनों लैपटॉप्स के प्रोसेसर्स के बारे में। तो HP के 14s में AMD का Ryzen 5 5500U processor देखने को मिल जाता है और ये एक हेक्सा कोर प्रोसेसर है जो 2021 में लॉन्च्ड हुआ था और इसमें 2.1 गीगाहर्ट्ज़ की बेस क्लॉक स्पीड देखने को मिलती है, जिससे आपको 4.0 गीगाहर्ट्ज़ तक मैक्सिमम बूस्ट कर सकते हैं। और ये प्रोसेसर 6 कोर्स और 12 थ्रेड्स का रहने वाला है। और वहीं dell के लैपटॉप में AMD का लेटेस्ट Ryzen 5 5625U processor का सपोर्ट मिलता है और ये एक हेक्सा कोर प्रोसेसर है जो 2022 में ही लॉन्च्ड हुआ है। और आपको इसमें 2.3 गीगाहर्ट्ज़ की बेस क्लॉक स्पीड से लेकर 4.3 गीगाहर्ट्ज़ की मैक्सिमम क्लॉक स्पीड देखने को मिल जाती है। और ये CPU 6 course और 12 थ्रेड्स का रहने वाला है। और गाइज, ये दोनों ही प्रोसेसर्स 7 nm technology पर बेस्ड है और आपको इनमें 25 वॉट तक की TDP देखने को मिलती है। और इनके बेंचमार्क स्कोर्स के बारे में बताऊं तो आपको स्क्रीन में देख ही सकते हैं कि AMD के Ryzen 5 5625U processor की परफॉर्मेंस काफ़ी बेटर है AMD के Ryzen 5 5500U processor से, जिससे गाइस आपको video editing, programming, casual gaming and multitasking के जैसे वर्क्स के लिए dell के लैपटॉप में काफ़ी शानदार परफॉर्मेंस देखने को मिल जाएगी as compare to HP laptop. और ग्राफिक्स के बारे में बताऊं तो इन दोनों लैपटॉप्स में डेडिकेटेड GPU के सपोर्ट्स नहीं दिए गए हैं, बल्कि आपको इनमें AMD के रेडियन इंटीग्रेटेड ग्राफिक्स देखने को मिल जाते हैं, जिससे आप इनमें 720 पिक्सल्स पर GTA 5 के जैसी गेम्स खेल सकते हैं। और इसी के साथ आप इनमें ग्राफिक डिजाइनिंग से रिलेटेड वर्क भी कर सकते हैं। और लैपटॉप्स के ऑपरेटिंग सिस्टम की बात करूं तो इन दोनों ही लैपटॉप्स में preloaded Windows 11 Home single language के सपोर्ट्स दिए गए हैं और वो भी लाइफ टाइम फ्री वैलिडिटी के साथ। और इसी के साथ आपको इनमें pre installed Microsoft Office Home and Student 2021 version भी देखने को मिल जाएंगे, जिससे लैपटॉप्स आपके ऑफिस या बिजनेस वर्क के लिए काफ़ी बेनिफिशियल डील रहेंगे। और स्टोरेज के बारे में बताऊं तो इन दोनों ही लैपटॉप्स में 512 GB की SSD storage drive provide की गई है, जिससे इन लैपटॉप्स की रीड एंड राइट की स्पीड काफ़ी फास्ट रहेगी और आपको इनमें fast boot time, fast application loading time और बेटर सिस्टम रिस्पॉन्सिवनेस देखने को मिल जाएगी। और रैम की बात करूं तो HP के लैपटॉप में 16 GB की 3200 मेगाहर्ट्ज़ की क्लॉक स्पीड वाली DDR4 RAM दी गई है, पर गाइस आप इसमें रैम को 16 GB से ऊपर अपग्रेड नहीं कर सकते हैं। जबकि dell के लैपटॉप में 8 GB की 3200 मेगाहर्ट्ज़ की क्लॉक स्पीड वाली DDR4 RAM देखने को मिलती है, जिसे आप 16 GB तक अपग्रेड कर सकते हैं। तो रैम के मामले में गाइस HP का लैपटॉप काफ़ी बेटर है as compare to Dell laptop, क्योंकि HP के लैपटॉप में डायरेक्ट 16 GB की रैम प्रोवाइड की गई है, जिससे गाइस आपको इसमें एक तो रैम को अपग्रेड करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और दूसरा लैपटॉप की वर्क परफॉर्मेंस काफ़ी स्मूथ रहेगी। और चलिए अब बात करते हैं इनके डिस्प्ले के बारे में। तो HP के लैपटॉप में 14 इंचेस का फुल HD IPS display देखने को मिल जाता है और इसमें 250 निट्स की ब्राइटनेस और 45% तक का NTSC colour gamut का सपोर्ट रहने वाला है। जबकि dell के लैपटॉप में 15.6 इंचेस का फुल HD WVA display दिया गया है और आपको इसमें 250 निट्स की ब्राइटनेस देखने को मिलेगी। और गाइज dell का डिस्प्ले 120 हर्ट्ज के रिफ्रेश रेट के साथ आता है, जो कि काफ़ी कमाल की बात है, क्योंकि अभी तक किसी भी दूसरे ब्रांड ने 50,000 रुपये तक के बजट में 120 हर्ट्ज के रिफ्रेश रेट वाला डिस्प्ले प्रोवाइड नहीं किया है। और बता दूं, हमें इनमें एंटी ग्लेयर कोटिंग का सपोर्ट भी मिलता है, जिससे आपको इनमें ग्लॉसी फिनिशिंग देखने को नहीं मिलेगी और आप बिना डिस्ट्रैक्ट हुए अपने वर्क पर काफ़ी अच्छे तरीके से फोकस कर सकेंगे। और आपको इनमें 1080 रेजोल्यूशन पर वीडियोस और मूवीज़ को देखने में भी काफ़ी मज़ा आएगा। सो ओवरऑल गाइस ये दोनों ही डिस्प्लेस काफ़ी ऑसम रहने वाले हैं। और वायरलेस कनेक्टिविटी की बात करूं तो हमें इनमें बिल्ट इन वाईफाई 5 और ब्लूटूथ 5 के सपोर्ट्स देखने को मिलते हैं, जिससे आपको इनमें काफ़ी बेहतरीन वायरलेस कनेक्टिविटी देखने को मिल जाएगी। और वेबकैम के बारे में बताऊं तो HP के लैपटॉप में HP का ट्रू विजन 720 पिक्सल्स वाला HD webcam देखने को मिलता है और वो भी integrated dual ray digital microphones के साथ। जबकि dell के लैपटॉप में 720 पिक्सल्स वाला HD webcam का सपोर्ट दिया गया है और वो भी इंटीग्रेटेड माइक्रोफोन्स के साथ, जो जूम पर वीडियो कॉलिंग्स एंड मीटिंग्स के लिए काफ़ी यूजफुल रहेंगे। पर गाइज आपको इनमें प्राइवेसी शटर के ऑप्शंस नहीं दिए गए हैं, जो थोड़े से निराश करते हैं। और बैटरी की बात करें तो HP के लैपटॉप में 3 सेल्स वाली 41 वॉट की लिथियम आयन बैटरी दी गई है और वहीं dell के लैपटॉप में भी 3 सेल्स वाली 41 वॉट की लिथियम आयन बैटरी देखने को मिलती है। इससे गाइस आपको इन लैपटॉप्स में 3 to 4 hours तक का एक डिसेंट बैटरी बैकअप देखने को मिल जाएगा। और लैपटॉप्स के पोर्ट्स के बारे में बताऊं तो HP के लैपटॉप में 1 charging port, 2 USB type A ports, 1 HDMI port, 1 USB type C port, 1 micro SD card का स्लॉट एंड 1 3.5 mm का ऑडियो जैक देखने को मिल जाएगा। जबकि dell के लैपटॉप में 1 charging port, 1 HDMI port, 2 USB type A ports, 1 USB type C port, 1 micro SD card का स्लॉट एंड 1 3.5 mm का ऑडियो जैक दिया गया है। चलिए अब जानते हैं इन लैपटॉप्स के कीबोर्ड के बारे में। तो HP के लैपटॉप में स्टैंडर्ड साइज़ का बैकलाइट कीबोर्ड दिया गया है और वहीं dell के लैपटॉप में फुल साइज़ का नॉन बैकलाइट कीबोर्ड मिलता है और वो भी न्यूमेरिकल कीपैड के साथ। पर अगर गाइस आपको नाइट में वर्क करने के लिए लैपटॉप चाहिए तो आपके लिए HP का लैपटॉप एक काफ़ी बेटर डील रहेगा। कंपैरिजन से पता चलता है कि हमें इन दोनों लैपटॉप्स में काफ़ी बेहतरीन फीचर्स देखने को मिल जाते हैं और परफॉर्मेंस के हिसाब से भी ये दोनों लैपटॉप्स काफ़ी शानदार हैं। पर गाइस हमें इन दोनों लैपटॉप्स में कुछ डिफरेंसेस भी देखने को मिलते हैं, इसलिए मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप HP के लैपटॉप को कंसीडर करें, क्योंकि गाइस इस लैपटॉप में एक तो डायरेक्ट 16 GB की रैम देखने को मिलती है, जिससे आपको इसमें रैम को अपग्रेड करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और दूसरा, इस लैपटॉप का वेट सिर्फ 1.46 kg है, जिससे आपके लिए इस लैपटॉप को कैरी करना काफ़ी कन्वीनियंट रहेगा। और तीसरा, इसमें आपको बैकलिट कीबोर्ड का ऑप्शन दिया गया है, जिससे आप इस लैपटॉप को नाइट में भी यूज़ कर सकते हैं। पर अगर गाइस आपका बजट थोड़ा सा कम है तो आप dell के लैपटॉप को भी चूज़ कर सकते हैं। इस लैपटॉप में AMD का Ryzen 5 5625U processor मिलता है, जो HP के CPU से परफॉर्मेंस के मामले में काफ़ी बेटर रहेगा। और dell के डिस्प्ले में 120 हर्ट्ज के रिफ्रेश रेट का सपोर्ट दिया गया है, जिससे आपको इसके डिस्प्ले में काफ़ी स्मूथनेस देखने को मिल जाएगी as compare to HP display. और अगर गाइस आप dell के लैपटॉप में रैम को मैक्सिमम अपग्रेड कर देते हैं तो dell के लैपटॉप की परफॉर्मेंस HP के लैपटॉप के कंपैरिजन में काफ़ी फास्ट हो जाएगी। और प्राइस की बात करूं तो गाइस HP के लैपटॉप की कीमत है 54,000 रुपीज़ और वहीं dell के लैपटॉप की कीमत है 50,000 रुपीज़। और आप इन दोनों लैपटॉप्स को अमेज़न से परचेज कर सकते हैं। वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको इन दोनों लैपटॉप्स के लिंक्स मिल जाएंगे। और यदि आप इन दोनों लैपटॉप्स की पेमेंट क्रेडिट कार्ड या डेबिट कार्ड के थ्रू करते हैं तो आपको 5 to 10% तक का डिस्काउंट भी मिल सकता है और आप इन लैपटॉप्स को EMI पर भी खरीद सकते हैं।